नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Solar Charge Controller और सोलर इन्वर्टर में क्या अंतर होता है और क्या आपको सोलर इन्वर्टर के साथ में Solar Charge Controller खरीदना चाहिए या लगाना चाहिए। तो इन सभी सवालों के जवाब देने वाले हैं हम इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Solar Charge Controller कहाँ पे उपयोग होता है और सोलर इन्वर्टर कहाँ पे उपयोग होता है। अगर आपने अपने घरों में नॉर्मल इन्वर्टर का उपयोग किया है तो वह इन्वर्टर आपके घर में आने वाली एसी सप्लाई को DC सप्लाई में कन्वर्ट करके आपकी बैटरी को चार्ज कर देता है और इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद में वही इन्वर्टर फिर उस डीसी सप्लाई को जो कि बैटरियों में स्टोर हो गई थी उसे कन्वर्ट करके फिर से एसी में बदल देता है, जिससे कि आप अपने घर के अप्लायंस इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद में भी चला सकते हैं। तो यहीं पर अगर इसी सिस्टम के अंदर हम एक ऐसा कंट्रोलर लगा दें जो कि सोलर पैनल से आने वाली डीसी सप्लाई को कंट्रोल करके आपकी बैटरियों को डीसी पावर से चार्ज कर दे, तो उसी को हम Solar Charge Controller कहेंगे, जो कि सोलर पैनल से आने वाली सप्लाई को कंट्रोल करता है आपकी बैटरियों के अनुसार और फिर आपकी बैटरियों को बड़े ही आराम से चार्ज कर देता है। अगर आप बिना Solar Charge Controller के सीधे सोलर पैनल को अपनी बैटरी पर लगा देते हैं तो सोलर पैनल से आने वाली हाई पावर से आपकी बैटरियां खराब हो सकती है और आपका इन्वर्टर भी जल सकता है। इसीलिए हमें बीच में कंट्रोलर की आवश्यकता होती है ताकि हमारी बैटरी अच्छे प्रकार से चार्ज हो जाए। और वहीं दूसरी तरफ बात करें सोलर इन्वर्टर की, तो यहाँ पर आपका जो सोलर इन्वर्टर है वही आपके इन्वर्टर का भी काम करता है और वही Solar Charge Controller का भी काम करता है। यहाँ पर हम Solar Charge Controller की टेक्नोलॉजी की बात नहीं करेंगे क्योंकि वो क्योंकि वो मैंने अलग वीडियो में कवर कर दिया है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं कि जो एमपीपीटी और पीडब्ल्यूएम टाइप के Solar Charge Controller होते हैं उनमें से आपको कौन सा खरीदना चाहिए या उनमें क्या अंतर होता है। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं सिर्फ एक Solar Charge Controller की। तो यहाँ पर जो आपका सोलर इन्वर्टर रहेगा वो इन्वर्टर की तरह काम करेगा, जो कि आपके घर में आने वाली एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करेगा और आपकी बैटरी को चार्ज करेगा और इलेक्ट्रिसिटी जाने के बाद में आपकी बैटरी की जो डीसी लाइट है उसको फिर से एसी में कन्वर्ट करेगा और आपके घर के अप्लायंस को चलाएगा। और उसके अंदर लगा हुआ Solar Charge Controller आपके सोलर पैनल से आने वाली पावर को कंट्रोल करके आपकी बैटरियों को डीसी करंट से ही चार्ज करेगा। तो यहाँ पर इन बिल्ट जो Solar Charge Controller होता है उसमें आपको वायरिंग वगैरह की कोई टेंशन नहीं होती है। आपके सोलर इन्वर्टर के पीछे ही आपको दो टर्मिनल दे दिए जाते हैं, जिससे कि आप सीधे सोलर पैनल से आने वाली वायर को वहाँ पे लगा सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ बात करें एक एक्सटर्नल Solar Charge Controller की, तो वहाँ पे आपको कंप्लीट वायरिंग जो है वो खुद करनी पड़ती है। वहाँ पर Solar Charge Controller को आपकी बैटरी पर कनेक्ट करना पड़ता है और Solar Charge Controller को फिर पैनल से कनेक्ट करना पड़ता है। यहाँ पर आपकी वायरिंग का भी उपयोग होता है, इसीलिए इसकी efficiency inbuilt solar charge controller वाले सोलर इन्वर्टर से कम रहती है। तो काफ़ी लोगों के ये सवाल आते हैं कि क्या हम एमपीपीटी टाइप के Solar Charge Controller से हमारे घर के लोड को डायरेक्ट सोलर पैनल से चला सकते हैं या नहीं। उनके लिए एक लाइन का जवाब यही है कि आप बिल्कुल नहीं चला सकते, क्योंकि जो Solar Charge Controller है वो सिर्फ एक कंट्रोलर है, ना कि कन्वर्टर। जैसे कि आपका इन्वर्टर एसी सप्लाई को डीसी में बदल देता है और फिर डीसी को वापस एसी में बदल देता है, लेकिन जो आपका कंट्रोलर है वो सिर्फ डीसी को डीसी में रखता है, उसे कंट्रोल करके रखता है। तो आप इससे अपने एसी अप्लायंस को नहीं चला सकते। हाँ, आप अपने डीसी अप्लायंस को ज़रूर चला सकते हैं अगर किसी कंट्रोलर के अंदर आपको एक्स्ट्रा एक डीसी पोर्ट दी जाए जिससे कि आप डीसी लोड को चला सके, तो वो वहाँ पर आप काम कर सकते हैं। जैसे डीसी फैन हो गया, डीसी बल्ब हो गया, इस प्रकार के उपकरण का उपयोग आप डायरेक्ट Solar Charge Controller से कर सकते हैं। और डीसी अप्लायंस को चलाने के लिए कभी भी सीधा बैटरी के साथ में कनेक्ट ना करें, क्योंकि इससे आपकी बैटरी है वो डीप डिस्चार्ज हो सकती है। इसलिए हमेशा बीच में कंट्रोलर का उपयोग करके ही डीसी अप्लायंस को बैटरी से चलाएं। अब हमारा आखिरी सवाल ये कि क्या हम सोलर इन्वर्टर के साथ में Solar Charge Controller लगा सकते हैं या नहीं, या हमें लगाना चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे आपको अगर एक्स्ट्रा पैनल लगाने की ज़रूरत पड़ती है तभी आप Solar Charge Controller को सोलर इन्वर्टर के साथ में कनेक्ट करें, अदरवाइज आपको ज़रूरत नहीं होती है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपका जो सोलर इन्वर्टर है उस पर आप दो किलो वोट तक का लोड चला सकते हैं, लेकिन जो पैनल कैपेसिटी है वो सिर्फ आपकी एक किलो वोट है। तो यहाँ पे अगर आपने एक किलो वोट पैनल आपके इन्वर्टर पे लगा दिए तो आपका जो दो किलो वोट लोड है वो सोलर पैनल पे कंप्लीट नहीं चलता है। या मान लीजिए आपका एक किलो वोट का लोड चल रहा है और एक किलो वोट के ही पैनल लगा रखे हैं, तो वहाँ पर आपकी बैटरियाँ फिर चार्ज नहीं होती है। तो यहाँ पर अगर आप अपनी बैटरियों को चार्ज करना चाहते हैं सोलर पैनल से ही, तो आपको वहाँ पर एक्सटर्नल एक Solar Charge Controller लगाकर उस पर पैनल लगाने पड़ेंगे, जिससे कि आपकी बैटरियाँ सोलर पैनल से ही चार्ज होंगी और जो आपका लोड है वो भी सोलर पैनल से इन्वर्टर के थ्रू चलता रहेगा। तो यह ऐसी कंडीशन में आप Solar Charge Controller को सोलर इन्वर्टर के साथ में लगा सकते हैं। यहाँ पर टेस्टिंग के लिए मैंने भी अपने इन्वर्टर के साथ में एक्सटर्नल एमपीपीटी टाइप का Solar Charge Controller लगाया है, जिसके बारे में पहले मैंने वीडियो में बताया है, वो आप वीडियो देख सकते हैं। तो उम्मीद है आपके सभी सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर अभी भी इसके बारे में आपका कोई सवाल रह जाता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।